जय महाकाली मित्रों। मित्रों, आज बात कर लेते हैं कि ऐसे पाँच लक्षण मैं आपको बताता हूँ जिससे आपको पता चलेगा कि आप जो अपने घर में पूजा पाठ करते हैं वो पूजा पाठ आपके इष्ट देव तक, आपके कुल देवी तक, आपके जो पितृदेव हैं उन तक आपकी पूजा पाठ पहुँच रही है या आपकी पूजा पाठ को कोई भूत प्रेत, कोई नेगेटिव शक्ति ग्रहण कर रही है। तो ऐसे पाँच लक्षण मैं आपको बता देता हूँ। देखो, वैसे तो ज़्यादातर ऐसा होता नहीं है, जिस देवता को, जिस देवी माँ की आप आराधना करते हैं या किसी भी देवता की आप आराधना करते हैं, ज़्यादातर उसी देवता तक वो पूजा पाठ पहुँचती है। लेकिन कई केसों में, कई मतलब सौ में से दो तीन परसेंट केस ऐसे होते हैं कि आप घर में जितनी ज़्यादा पूजा पाठ करते हैं उतनी ही ज़्यादा नेगेटिव शक्ति उस पूजा पाठ को ग्रहण करती है, जिससे आपके घर में अनिष्ट ही अनिष्ट होता जाता है। और जितनी ज़्यादा आप पूजा पाठ करेंगे उतना ही ज़्यादा अनिष्ट होता जाएगा, क्योंकि जो नेगेटिव शक्ति आपकी जोत पर, आपकी उस जगह पर बैठी हुई है जहाँ पे आप पूजा पाठ करते हैं, वो उसको ग्रहण कर रही होती है और भी ज़्यादा बलवान बनती ही जाती है वो वो नेगेटिव शक्ति। तो आप कैसे पता लगाएँगे कि आपके घर में नेगेटिव शक्ति प्रवेश कर चुकी है या करने वाली है? तो मैं आपको ऐसे पाँच लक्षण बता देता हूँ। पहला लक्षण सुनो और ध्यान से सुनना, पूरी वीडियो को देखना, तभी आप समझ पाएँगे, अन्यथा आप समझ नहीं पाएँगे। और बाद में बाद में आप हमसे मैसेज करके पूछेंगे, कमेंट में पूछेंगे या व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे, हम आपको जवाब नहीं देंगे। इसलिए पहले ही बता देते हैं कि आप पूरी वीडियो देखना ताकि आपको इसका सल्यूशन भी मिल सके और आप पहचान सके कि आपके घर में नेगेटिव ऊर्जा का वास है। तो पहला लक्षण क्या है? पहला लक्षण, जो भी आपने अपने घर में तुलसी माता लगा रखी है, तुलसी स्थापित कर रखी है, वो उसका बार-बार सूख जाना। कैसे सूख जाना? एक बार सूखे, दो बार सूखे, तीन बार सूखे, चार बार सूखे, तो आप इस बात पे हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाना कि आपके घर में नेगेटिव ऊर्जा का वास है, आपके घर पे नेगेटिव ऊर्जा का पहरा लगा हुआ है, आपके घर में कुछ भी शुभ नहीं होना आगे चल के। तो ये तो पहला लक्षण था। दूसरा लक्षण क्या है? आपके घर में जो भी महिला किचन में काम करती है, रसोई घर में काम करती है, उसका जो भी वो आटा गूंदती है उसका बार-बार सड़ जाना, या घर में जो ड्राम में आटा रखा हुआ है उसके अंदर कीड़े पड़ जाना, इसका मतलब भी यही होता है कि आपके घर में नेगेटिव शक्ति आ चुकी है, आपके घर में नेगेटिव शक्ति का वास है। तीसरा क्या है? साधना का टूटना। अगर कोई व्यक्ति साधना करता है, संकल्प लेता है और रेगुलर पूजा पाठ करता रहता है, तो उसकी साधना का टूटना, इसका मतलब भी यही होता है कि आपके घर में नेगेटिव ऊर्जा का वास है। साधना कैसे टूटती है? जैसे कि आप अपने संकल्प में हैं, साधना में हैं, उसी समय जब आप पूजा पाठ करने बैठेंगे उसी समय आपको कॉल आना कि यहाँ पे मृत्यु हो गई है, रिश्तेदारी में मृत्यु हो जाना, या किसी का एक्सीडेंट हो जाना या बहुत ही ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो जाना घर के अंदर, आपस में ही। इसका मतलब भी यही है कि आपके घर में नेगेटिव ऊर्जा का वास है, आपके घर में नेगेटिव ऊर्जा का कब्जा हो चुका है। चौथा क्या है? शमशान की स्मेल आना। शमशान की स्मेल कैसे? जब भी आप अपने घर में पूजा पाठ करेंगे या जहाँ पे पूजा पाठ करते हैं, आपको हर जगह अपने घर में पाँच पाँच मिनट में स्मेल आएगी गंदी, या कोयले की स्मेल आएगी, या किसी पन्नी के जलने की स्मेल आएगी, या जैसे कूड़ा कचरा हम बाहर जलाते हैं उसमें से बदबू आती है वैसी स्मेल आएगी, या शमशान की स्मेल आप खुद समझ सकते हैं कि कैसी होती है, वैसी स्मेल आएगी तो आप समझ जाना कि आपके घर में नेगेटिव ऊर्जा का वास हो चुका है। पांचवा क्या है? लड़ाई झगड़े होना। लड़ाई झगड़े कैसे? पैसों की कमी होना और लड़ाई झगड़े होना, पैसों की वजह से लड़ाई झगड़े होना। तो कैसे? अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा छोटी छोटी बातों पे लड़ाई होती है, हर एक घंटे में छोटी छोटी बातों को लेके बड़ी बात बन जाती है, तो इसका मतलब भी यही होता है कि आपके घर में नेगेटिव ऊर्जा का वास हो चुका है। अब आपको सतर्क हो जाना चाहिए। कई व्यक्ति सतर्क नहीं होते तो कई पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति होते हैं जिनको संकेत मिल जाते हैं तो वो सतर्क हो जाते हैं आगे के लिए, और कई अज्ञानी व्यक्ति होते हैं जो नहीं समझ पाते तो फिर उनको बाद में बहुत ही ज़्यादा पछताना पड़ता है। तो इसके लिए उपाय भी मैं आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ। इसके लिए आपको करना क्या है, जब आपको ये पांच लक्षण दिखें तो आपको करना क्या है, किसी भगत, किसी पंडित या किसी साधु महात्मा को आपको बुला के अपने घर में लेके आना है और उनसे चेकिंग करवानी है अपने घर की कि गुरुजी कोई घर में नेगेटिव ऊर्जा तो नहीं है, क्योंकि हमारे घर में बहुत ज़्यादा अनिष्ट हो रहा है। तो ऐसा बोलना है तो वो देखते ही बता देंगे कि ये ये सोल्यूशन है और आपके घर में ये ये परेशानी है। तो समाधान के लिए आपको क्या करना है, सबसे सटीक एक रास्ता मैं आपको बता देता हूँ। अगर किसी पंडित या भगत को आप अपने घर में बुला के लेके आते हैं तो करना क्या है, उनसे बोलिए कि पंडित जी, हे भगत जी, आप एक काम करिए, हमारे घर में दुर्गा सप्तशती का पाठ करिए नौ दिन लगातार। नौ दिन लगातार का मतलब नौ शनिवार लगातार हो गया, नौ शुक्रवार लगातार हो गया। तो इससे क्या होगा, आपके जो इष्ट देवता है, आपकी जो कुलदेवी है, आपके जो पितृदेव हैं, वो इस पाठ से और भी ज़्यादा बलवान बढ़े बनेंगे, जिससे उनकी ऊर्जा और ज़्यादा बढ़ेगी, तो वो नेगेटिव शक्तियों को हटाने में सक्षम हो सकेंगे। तो ये एक सटीक उपाय है। दुर्गा सप्तशती का पाठ बड़ी बड़ी नेगेटिव शक्तियों को हटा सकता है। और भी जो ब्रह्मांड की सबसे ज़्यादा मजबूत शक्ति है, नेगेटिव ऊर्जा या सकारात्मक शक्ति है जो आपका अनिष्ट कर रही है, किसी ने भेजी हुई है, तांत्रिक ने शमशान की शक्ति अगर आपके घर में भेजी हुई है, वो भी इस उपाय से कट जाएगी। नौ दिन लगातार, नौ शनिवार या नौ शुक्रवार को आप दुर्गा सप्तशती का पाठ अगर अपने घर में करवाते हैं तो इससे क्या होगा, आपके सारे संकट कट जाएंगे और जो भी भूत प्रेत आपकी जोत पे बैठा हुआ है वो कट जाएगा, वो नष्ट हो जाएगा, या कोई भी बड़ी शक्ति बैठी हुई है वो भी नष्ट हो जाएगी। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। मैं गुरु गोरखनाथ और माता महाकाली से प्रार्थना करता हूँ कि आपके घर में खूब भंडारे भरे और आपके घर में कभी भी धन की कमी ना आए। मिलते हैं नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाली, जय महाकाली।